Hindenburg की रिपोर्ट को लेकर सरकार और सेबी पर हमलावर विपक्ष के नेता rahul gandhi ने शेयर बाजार से अच्छा फायदा कमाया है। ये एक बड़ी खबर सामने आ रही है और आंकड़े बता रहे हैं कि राहुल को शेयर बाजार में इन्वेस्ट करने से पिछले पांच महीने में छियालीस दशमलव चार नौ लाख रुपए का फायदा हुआ है। मार्च तक उन्होंने कुल चार करोड़ तैंतीस लाख रुपए का निवेश किया था, जो कि बारह अगस्त तक बढ़कर चार करोड़ अस्सी लाख रुपए हो गया है। राहुल ने इस साल लोकसभा चुनाव के दौरान रायबरेली से अपना नॉमिनेशन किया। इस चुनावी नामांकन में उन्होंने कहा था कि पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस को उनके पोर्टफोलियो का मूल्य चार करोड़ तैंतीस लाख रुपए था। अब इसकी कीमत बढ़कर चार करोड़ अस्सी लाख रुपए बताई जा रही है। उन्होंने जिन शेयरों में निवेश किया है उसके बारे में भी आपको बताते हैं। Asian Paints, Bajaj Finance, Deepak Nitrite, Divi's Labs, G M M Pfaudler, Hindustan Unilever, Infosys, I T C, T C S, Titan Tube Investment और एल टी आई माइंडट्री जैसे शेयर हैं। rahul gandhi ने बड़ी कंपनियों के अलावा कुछ छोटी कंपनियों के शेयर में भी निवेश किया है और इनमें वर्टोज एडवर्टाइजिंग और विनाइल केमिकल जैसी कंपनियां हैं। इनके पोर्टफोलियो में चौबीस शेयर हैं और इनमें से चार कंपनियां यानी कि L T I Mindtree, Titan, T C S और नेस्ले इंडिया में उन्हें घाटा हुआ है। उन्होंने पाँच महीने में वर्टोज के शेयरों की संख्या बढ़ा दी है और पहले उनके पास इसके केवल दो सौ साठ शेयर थे, जो कि अब बढ़कर लगभग बावन सौ हो गए हैं। rahul gandhi के पोर्टफोलियो में कई छोटी कंपनियों के शेयर हैं। इनमें वर्टोज एडवर्टाइजिंग और विनाइल केमिकल्स जैसी कंपनियां सबसे अहम हैं और इनमें से वर्टोज एडवर्टाइजिंग बहुत ही चर्चा में रही है। उनके पास कंपनी के दो सौ साठ शेयर थे, हालांकि स्टॉक स्प्लिट और बोनस की वजह से अब उनके पास बावन सौ शेयर हो गए हैं। अब मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल के दौरान सेंसेक्स और निफ्टी में नए कीर्तिमान बना दिए हैं। शनिवार को जब Hindenburg Report आई, इसमें लगाए गए आरोप के बाद सोमवार को पिछली बार की तरह मार्केट में ज़्यादा हलचल नहीं देखने को मिली और rahul gandhi ने एक वीडियो संदेश में अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग द्वारा सेबी चीफ माधवी पुरी बुच पर लगाए गए आरोपों की JPC जांच कराने की मांग की और उन्होंने ये भी कहा कि आरोप बहुत ही गंभीर हैं, इसीलिए संयुक्त संसदीय जांच होनी चाहिए। छोटे निवेशकों के हितों की रक्षा के लिए ये जांच हमें करवानी चाहिए। हालांकि इन आरोपों को मार्केट के कई विशेषज्ञों ने खारिज कर दिया। वहीं अडानी ग्रुप, सेबी और माधवी बुच ने भी आरोपों को निराधार बताया। हिंडनबर्ग की ताज़ा रिपोर्ट को बाजार के जानकारों ने सिरे से खारिज कर दिया है। वहीं केडियानॉमिक्स के संस्थापक और सी ई ओ सुशील केडिया ने बताया कि बदनाम शॉर्ट सेलिंग फर्म हिंडनबर्ग की पोल अठारह महीने पहले ही खुल चुकी है, जब उसने अदानी ग्रुप को लेकर बड़े दावा किए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में हुई जांच में कुछ भी निकलकर सामने नहीं आया था। बल्कि सिक्योरिटी मार्केट के नियमों के उल्लंघन के लिए उन्हें सेबी के कारण बताओ नोटिस जारी किया है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि अब अठारह महीने के बाद हिंडनबर्ग अचानक से आता है और सोशल मीडिया पर दावा करता है कि भारत के बारे में उसके पास कुछ बड़ा है और इसका मकसद सिर्फ रिटेल निवेशकों के भरोसे को तोड़कर भारत के शेयर मार्केट को खत्म करना है। वही आपको बता दें कि कई जानकार हैं, उनका कहना है कि हिंडनबर्ग का मकसद सिर्फ मार्केट को शॉर्ट कर पैसा कमाना है। शनिवार को ये रिपोर्ट आई थी, रविवार को इस पर काफ़ी गहमा गहमी हुई और उसके बाद सोमवार को बाजार में गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन rahul gandhi को अपने शेयर्स में काफ़ी फायदा मिला है। अब इसके सियासी मायने भी निकाले जाएंगे, क्योंकि लगातार rahul gandhi चाहे शेयर बाजार हो या फिर सेबी, उस पर सवाल उठाते रहे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।